जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका मेरी आज के वीडियो में। भारतीय स्वतंत्रता सेनानी और लौह पुरुष कहे जाने वाले सरदार वल्लभ भाई पटेल ने भारत की आज़ादी और भारतीय रियासतों को भारतीय संघ में मिलाने में अपना अहम योगदान दिया था। सरदार पटेल के पहले उप प्रधानमंत्री और भारत के पहले गृह मंत्री भी थे। देश की आज़ादी में उन्होंने जितना योगदान दिया, उससे कहीं ज़्यादा योगदान उन्होंने आज़ाद भारत को एक सूत्र में बांधने में भी किया था। आइए जानते हैं लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल के जीवन के बारे में। सरदार पटेल का जन्म 31 अक्टूबर 1875 नडियाड, गुजरात में हुआ था। उनके पिता का नाम झवेरभाई पटेल और माता का नाम लाडबा देवी था। सरदार पटेल का बचपन करमसाद के पैतृक खेतों में बीता। यहीं से वह मिडिल क्लास स्कूल से पास हुए और नडियाड के हाई स्कूल में गए, जहाँ से उन्होंने 1897 में मैट्रिक की परीक्षा पास की। फिर उन्होंने बाद में लंदन जाकर बैरिस्टर की पढ़ाई भी की और भारत के अहमदाबाद में वकालत करने लगे। ये वो वक्त था जब पूरे देश भर में स्वतंत्रता के लिए आंदोलन चल रहे थे। साथियों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और नोटिफिकेशन बेल को दबाना ना भूलें, ताकि आपको आगे भी समय-समय पर ऐसे रोचक तथ्यों के बारे में जानकारी मिलती रहे। वापस आते हैं अपने टॉपिक पर। वर्ष 1917 में भारत में प्लेग और 1918 में अकाल जैसी आपदाएँ भी आईं और दोनों ही मौके पर सरदार पटेल ने संकट निवारण के लिए महत्वपूर्ण काम किए। वर्ष 1917 में उन्हें गुजरात सभा का सचिव चुना गया। वहीं 1918 में खेड़ा सत्याग्रह के दौरान mahatma gandhi के साथ संबंध घनिष्ठ हो गए थे। उस समय गांधी जी ने कहा कि यदि पटेल की सहायता नहीं होती तो यह अभियान इतनी सफलतापूर्वक नहीं चलाया जा सकता था। वल्लभ भाई ने अब हमेशा के लिए अपनी कानूनी प्रैक्टिस छोड़ दी थी और खुद को राजनीतिक और स्वतंत्रता के कार्यों में लगा दिया। वल्लभ भाई को कार्य समिति के अन्य सदस्यों के साथ 9 अगस्त 1942 में गिरफ्तार कर लिया गया। इस बार पटेल जी लगभग तीन वर्षों तक जेल में रहे। जब भारत को वर्ष 1947 में पूर्ण स्वतंत्रता मिल गई तो पटेल जी को भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री और गृह मंत्री के रूप में चुन लिया गया। देश की बड़ी जनसंख्या और राज्यों का एकीकरण वल्लभ भाई पटेल के जीवन की सबसे बड़ी उपलब्धि में से एक है।
भारत में राष्ट्रीय एकता की भावना को व्यवहार में लाने के लिए 31 अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है। इस दिन हमारे देश के लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल का जन्म हुआ था। साथियों, आज की इस वीडियो में इतना ही। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। मेरी वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और नोटिफिकेशन बेल को दबाना ना भूलें।